तो मेरा नाम ध्रुव है और सामने आप देख रहे हो 2023 Tata Nexon EV facelift। इस गाड़ी में क्या बदलाव हैं, क्या नए फीचर्स हैं, उन्हीं चीज़ों की यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ एकदम पॉइंट टू पॉइंट। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं डिज़ाइन की। भाई टाटा ने नेक्स्ट लेवल काम किया है। जब बात फ्रंट फेशिया को लेके आती है, इतना शार्प और इतना एजी यहाँ पे जो चेंज किया है फेसलिफ्ट में, मैं बोल रहा हूँ ना फेसलिफ्ट ऐसा है तो नेक्स्ट जनरेशन भाई कैसा होने वाला है। तो सबसे पहले चीज़ें देखते हैं क्या मिलती हैं यहाँ पे। तो आपको डीआरएल पूरी कनेक्टेड यहाँ पे मिलती है, जो कि काफ़ी सही है। यहाँ पर इतना सा पार्ट जो है ये मल्टी फंक्शनल है, टर्न इंडिकेटर का भी काम करता है। जैसे ही आप नीचे आ जाओगे, पहले हेडलैम्प ऊपर आते थे, अब यहाँ पे हेडलैम्प ले लिए हैं जो कि आपको एलईडी प्रोजेक्टर दिए गए हैं high beam and low beam के लिए, और यहाँ पे आपको नीचे फॉग लैम्प भी दिए गए हैं इसमें, जो कि अगेन एलईडी में आपको मिल जाते हैं। गाड़ी के लोअर नीचे की तरफ आप नज़र डालोगे तो आपको इस गाड़ी में फ्रंट पार्किंग सेंसर्स यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पर आपको मिल जाता है इसमें 360 डिग्री कैमरा, जो कि फ्रंट कैमरा वहाँ पे प्लेस्ड है। यहाँ पर अगर आप देखते हो तो कुछ ग्रिल आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आपको मिल जाती है और सिल्वर ट्रीटमेंट आपको फ्रंट में भी दी गई है। सो, गाड़ी का फ्रंट प्रोफाइल काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। आपको डायमेंशंस वही मिलने वाले हैं, डायमेंशंस में यहाँ पे कोई बदलाव नहीं है। यहाँ पर जैसे ही आप नज़र डालोगे, नए 16 इंच के यहाँ पे अलॉय व्हील्स आपको मिलते हैं, जो कि एक नए डिज़ाइन के साथ है। ईवी पे काफ़ी सही लग रहे हैं। Wheel cladding across the vehicle आपको मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस आपको वही मिलने वाला है जो पहले भी आपको मिलता था। देन यहाँ पर डॉट ईवी की ब्रांडिंग आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको 360 डिग्री कैमरा का मॉड्यूल मिल जाता है, जो कि साइड मिरर के पास electronically adjustable and retractable ORVM है, एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ। ए पिलर आपको मैट ब्लैक में मिलेगा। रूफ इसकी ब्लैक्ड आउट है और ये कुछ डायमंड वाइटिश कलर आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पर रूफ रेल्स, सनरूफ आपको मिल जाएगी। इस तरफ अगर आप देखते हो शार्क फिन एंटेना 25 इयर्स में 50 लाख कार सेल आउट की हैं, तो उसकी आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। देन ये है कुछ इसकी साइड प्रोफाइल। साइड प्रोफाइल से इतने चेंजेस आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाले, ठीक है। मेजर जो चेंजेस किए हैं वो आपके फ्रंट और रेयर प्रोफाइल में है। साइड में आपको सिर्फ एलॉय व्हील का डिज़ाइन यहाँ पे चेंज होके मिलता है। अब जैसे ही आप गाड़ी को रेयर प्रोफाइल से नज़र डालते हो तो आप एक चीज़ नोटिस करोगे, वाई शेप्ड यहाँ पे आपको कनेक्टेड एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, जो कि काफ़ी सही है। यहाँ पर रिवर्स पार्किंग कैमरा है। और एक चीज़ बता दूं, जितने भी कैमराज आप इस गाड़ी पे देख रहे हो सब एचडी कैमराज हैं, ये नए कैमराज हैं। उसके बाद रेड डिफॉगर। अब आप भाई सोचोगे इस गाड़ी में वॉशिंग वाइपर कहाँ है, तो यहाँ पर उसको हिडन रखा है, ठीक है। तो, तो ये एक चीज़ काफ़ी कमाल की है, देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। नेक्सॉन डॉट ईवी की ब्रांडिंग आपको यहाँ पे मिलेगी। पीछे आपको दो पार्किंग सेंसर्स इसमें दिए गए हैं। अब जो रिफ्लेक्टर्स है, पहले यहाँ पे कुछ आते थे, अब उनको यहाँ पे और कुछ ऐसे डिज़ाइन के साथ यहाँ पे लिया गया है। और ये एलईडी टेल लैम्प जो है वो काफ़ी सही लग रहा है। यहाँ से आप अपनी गाड़ी को चार्ज करोगे। अब एक चीज़ मैं बता दूं, इसमें आपको V to V and V to L feature भी आपको मिल जाता है, जिसमें आप अपने you know emergency cases में उन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हो। सो ये तो है कुछ गाड़ी का ओवरऑल एक्सटीरियर प्रोफाइल। अब बात करते हैं कि गाड़ी में क्या वेरिएंट्स हैं, क्या चार्जिंग ऑप्शन है और उन सब चीज़ों के बारे में। सो इसमें आपको mid range and long range दो वेरिएंट्स आपको ऑफर करे जाएंगे।
जो आपको इसमें मिड रेंज मिल जाता है वो 30 kilo watt hour battery pack के साथ आएगा एंड उसमें आपको अराउंड 127 bhp वो पावर प्रोड्यूस करेगा and 215 newton metres of torque. Mileage अगर रेंज की मैं बात करूं 325 किलोमीटर मिड रेंज यहाँ पे आपको ऑफर करेगा जो ARAI क्लेम्ड है। वहीं पे लॉन्ग रेंज की अगर मैं बात करूं तो वो 40.5 kilo watt hour battery pack के साथ आएगा एंड उसी के साथ साथ 143 bhp और 215 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। उसमें जो रेंज क्लेम की है 465 किलोमीटर्स की रेंज आपको क्लेम करके दी है, ठीक है। रियल वर्ल्ड में ऑब्वियस सी बात है जो एक्चुअल फिगर्स होंगे वो अलग होंगे, वो हमारे ड्राइविंग पर्सपेक्टिव पे भाई डिपेंड करता है कि क्या हिसाब होगा। चार्जिंग ऑप्शन की बात करूं, गाड़ी में मल्टीपल अवेलेबल होंगे, जैसे कि 15 किलो वाट पे आप इसको चार्ज कर सकते हो। दूसरा जो आपको मिलता है 7.2 किलो वाट चार्जिंग ऑप्शन से आप चार्ज कर सकते हो और डीसी फास्ट चार्जर तो आपको मिल ही गया है, विद इन 57 या 58 मिनट्स में ये गाड़ी चार्ज हो जाएगी। यहाँ पर जैसे ही आप नज़र डालोगे पैसिव रिक्वेस्ट सेंसर आपको दिया गया है। देन उसके बाद इंटीरियर से बात करते हैं भाई, यहाँ पे भी बहुत सारे बदलाव हैं। अब ये वाला डोर ट्रिम आपको सेम लग रहा होगा, बट स्टिल एक चीज़ है कि ये वाला जो पार्ट है पूरा ये लेदर प्रीमियम यहाँ पे सॉफ्ट टच दिया है। अब इस गाड़ी में JBL का स्पीकर सिस्टम आता है, 9 स्पीकर सिस्टम का सेटअप है, यानी कि चारों डोर्स में चार स्पीकर्स आपको चार ट्विटर्स चारों डोर में मिल जाएंगे। और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इसके बूट की, अब जो बूट खोलने का बटन पहले यहाँ आता था ना, अब वो नीचे ले लिया है, तो यहाँ पे कुछ 350 लीटर्स का यहाँ पे आपको बूट स्पेस मिलता है। ये देखो, आप देख रहे हो अच्छा खासा यहाँ पे बूट स्पेस दिया है। ग्रॉसरी हुक दो दो दिए हैं यहाँ पे, एंड ऑल्सो ये है JBL का वूफर जो यहाँ पे इस गाड़ी में इंक्लूड किया है। सो 9 स्पीकर सिस्टम का सेटअप है, ऊपर पार्शियल ट्रे है, यहाँ पे आपकी सीट्स पार्शियली डिवाइडेड हैं। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ अंदर से, तो प्रीमियम लेदर अपहोल्स्ट्री जो कि चेंज करी है और ज़्यादा प्रीमियम बना दी है, यहाँ पे कुछ सिल्वर टच दिया है, अच्छा लग रहा है। और ये वेंटिलेटेड सीट है, ठीक है, आप अगर देखते हो हाइट एडजस्टमेंट और आपको सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। इंटीरियर में जैसे ही आप नज़र डालोगे भाई, चेंजेस असली यहाँ पर किए गए हैं, आप देख ही सकते हो क्या हिसाब है। तो नया स्टीयरिंग व्हील 2 स्पोक यहाँ पे दिया है, जिसमें टाटा का लोगो मैं आपको अगर ये ऑन करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा का नया लोगो जो कि इल्यूमिनेटेड है, ठीक है। वो लेंस की वजह से फ्लिकर हो रहा है, वो कुछ ऐसा डिफेक्ट नहीं है कैमरा लेंस की वजह से। यहाँ पर क्रूज कंट्रोल के सारे हैं, यहाँ पर आपके ऑडियो कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये जो आप पैडल शिफ्टर्स देख पा रहे हो, ये वाले, ये ना रीजन का काम करते हैं, ठीक है। ये आपका रीजन लेवल डिसाइड करेंगे जो पैडल शिफ्टर्स इसमें दिए गए हैं। यहाँ पर आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स आपको मिल जाएंगे और फ्रंट और रेयर वाइपर के कंट्रोल्स हैं। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं इसमें हेडलैम्प के कंट्रोल और फॉग लैम्प के कंट्रोल। एंड ऑल्सो एक और चीज़ मैं बता दूं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प आपको इसमें दिए गए हैं। अब इन जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो पूरा चेंज कर दिया गया है, यहाँ पे फुल्ली डिजिटल इसको रखा गया है, ठीक है। रेंज आप यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर आपका seat belt reminder for all passengers है।
ठीक है, सभी पैसेंजर पीछे तीन और यहाँ पे आप दो देख सकते हो। टाइम, गियर इंडिकेशन, यहाँ पे आपको नेविगेशन भी दिखाएगा, मतलब जो आप एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले पे जो भी लगाओगे वो चीज़ यहाँ पे भी आपको शोकेस करेगा। आपकी यहाँ पे digital speed reading level one region का दिखा रहा है, उसको आप अकॉर्डिंगली चूज कर सकते हो। कौन से मोड में है, सिटी मोड में है, स्पोर्ट मोड में है, उस हिसाब से। तो ये कुछ रहने वाला है यहाँ पे। और क्या चीज़ें इसमें मिल जाती है, नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगी, एनर्जी इन्फो आपको यहाँ पर दी गई है, सेटिंग्स भी आपको मिल जाती है, ट्रिप ए ट्रिप बी आपको यहाँ पे मिल जाती है, यानी कि एंड ऑल्सो रेंज वगैरह सब यहाँ पे आपको शोकेस करेगा। अब आते हैं भाई इस पे, ये है 12.3 इंच का, 12.3 इंच का touch screen infotainment system, regular facelift जो नई वाली नेक्सॉन पेट्रोल आई है या फिर डीजल, उनमें 10.25 इंच का है, बट ये एक स्टेप और आ गया है जिसमें 12.3 इंच आपको मिलता है। JBL modes यहाँ पे आपको देख सकते हो, सिनेमैटिक एक्सपीरियंस आपको चाहिए, ऑडियो बुक वगैरह जो भी तरीके का आपको चाहिए रहेगा यहाँ पे चूज कर सकते हो। और जो स्क्रीन का टच है डेफिनेटली काफ़ी सही है, पेयर डिवाइस वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हो। और क्या क्या चीज़ है, AQI आपको इसमें मिल जाएगा, विजिट्स आप यहाँ पे कर सकते हो इसको। एंड ये कुछ है, अगर मैं मेन्यू पे जाऊँ आपको अमेजॉन एलेक्सा इसमें मिल जाएगी, AQI then also JBL modes वगैरह सब बता चुका हूँ। एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले इसमें वायरलेस है, ब्लूटूथ एंड USB compatibility भी आपको इसमें दी गई है। उसके बाद अगर मैं नीचे जाता हूँ यहाँ पे और भी चीज़ें आपको media, phone setting, quick setting से रिगार्डिंग आपको चीज़ें मिल जाएंगी। ईवी पे क्लिक करेंगे तो ईवी के regarding discharge mode, EV settings आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। तो हर चीज़ जैसे कि आपके स्मार्ट लैंप हो जाता है ना, जो आपके अप्रोच लैंप्स हो जाता है, वो सारी चीज़ें तो काफ़ी सही लगता है ये जो फीचर्स इसमें। ये स्क्रीन यहाँ पे बड़ी कर दी ना, ये एक काफ़ी कमाल की चीज़ हो गई, मच रिक्वायर्ड चीज़ थी ये। बाद में यहाँ पर अगर आप देखते हो ये वाला पूरा पार्ट डैशबोर्ड का चेंज किया है, यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच लेदर दिया है ब्लू स्टिचिंग के साथ, जो कि ये कर रहा है कि हाँ आप ईवी चला रहे हो। यहाँ पे थोड़ा कार्बन फाइबर फिनिश दिया है, सिल्वर ट्रीटमेंट। बाकी ये पूरा डैशबोर्ड आपको सेम मिलने वाला है। हॉर्न की अगर मैं बात करूँ, एक और चीज़, हॉर्न आपका यहाँ पर है, ये इसका हॉर्न है, ठीक है। देन आते हैं उसके बाद यहाँ नीचे, तो अब ये पूरा टच पैनल हो गया है, चाहे आपकी हैजर्ड लाइट हो गई, आप आवाज सुन सकते हो, ठीक है। बाकी आपके हिल डिसेंट कंट्रोल, आपका बूट एक्सेस करना है, लॉक करना है, 360 कैम अगर आपको यहाँ पे ऑन करना है, आप यहाँ पर क्वालिटी देखो 360 डिग्री कैमरा की। यहाँ पर भाई 3D मोड, अगर मैं इस डोर को बंद करूं, आप ये देखो, आप क्वालिटी देखो ना भाई, ये नेक्स्ट लेवल की क्वालिटी है। यहाँ पे बर्ड आई व्यू आपको मिल जाता है, जिस भी साइड का आपको चाहिए होगा वो उस हिसाब से अडेप्टिव गाइडलाइंस आपको दी जा रही हैं। 2D मोड में अगर आप जाते हो यहाँ पर तो उस हिसाब से आप चूज कर सकते हो कि आपको कौन से साइड का व्यू चाहिए, और वाइड एंगल है।
काफ़ी सही लग रहा है ये देखने में। देन उसके बाद डोर खोल लेते हैं भाई, बहुत गर्म हो रहा है। यहाँ पर अगर आप नज़र डालोगे तो आपको वही सेम की आपको मिलेगी, लॉक अनलॉक अप्रोच लैम्प्स का बटन वगैरह। यहाँ पर ट्वेल्व का सॉकेट, सी टाइप 45 वॉट का आपको यहाँ पे मिल जाता है, यानी कि अब आप लैपटॉप भी चार्ज कर सकते हो। यूएसबी ए टाइप आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये है इसका नया जो आप गियर ये देख सकते हो गियर नॉब काफ़ी प्रीमियम लग रहा है और you know shifting के टाइम भी काफ़ी सही लगेगा देखने, मतलब यूज़ करने में अच्छा है। ऊपर लेदर फिनिश दी है, यहाँ पर थोड़ा ब्लैक पियानो फिनिश है। Electronic parking brake auto hold के साथ इको स्पोर्ट और सिटी ड्राइव मोड यहाँ पे आपको दिए गए हैं। वायरलेस चार्जिंग पैड आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अंदर स्टोरेज कंपार्टमेंट आपको मिल जाएगा। यहाँ पर ऊपर की तरफ यहाँ पे अगर आप देखते हो टिकट होल्डर मिल जाएगा। सनरूफ के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, कुछ ऐसी सनरूफ है यहाँ पर। अगर मैं थोड़ा इसको ये देखो पूरी एक बार में ही पूरी अंदर चली गई। यहाँ पर आपको कैबिन लाइट वाइट एलईडी में दिए गए हैं। इस तरफ आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है। सीट में एक चीज़ अच्छी है, ये जो एक्स्ट्रा सपोर्ट आया है ना, अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो, सो ये अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी मस्त करके दे रहा है, मतलब काफ़ी सही लग रहा है ये देखने में। ऑल्सो आर्मरेस्ट यहाँ पे स्लाइडिंग हालांकि नहीं मिलता। इस गाड़ी में six airbags, ABS, EBD, brake assist, electronic stability program, आपको ये सारी चीज़ें, हिल डिसेंट कंट्रोल आपको मिल जाएगा, central locking, speed sensing door lock, child safety lock जैसे फीचर्स आपको इस गाड़ी में मिलते हैं। फाइव स्टार ऑब्वियसली रेटेड है। देन आपके यहाँ पे सिक्स एयरबैग्स स्टैंडर्ड है, जैसे आपको पेट्रोल फेसलिफ्ट में बेस वेरिएंट से लेकर टॉप वेरिएंट तक स्टैंडर्ड दिए वैसे। यहाँ अंदर से आप नज़र डालोगे सेम डोर में जेबीएल के स्पीकर की ब्रांडिंग यहाँ पर है। यहाँ पर आप नज़र डालते हो तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको दिए गए हैं। बीच वाले पैसेंजर को भी थ्री पॉइंट सीट बेल्ट यहाँ पे मिल जाता है, आर्मरेस्ट यहाँ पे मिलता है टू कप होल्डर्स के साथ, आइसोफिक्स आपको दोनों तरफ दिए गए हैं। यहाँ पर अगर आप नज़र डालते हो तो पेट्रोल के कंपैरिजन में ना इसका जो फ्लोर हाइट है उसको थोड़ा ऊपर ले लिया, बिकॉज ऑब्वियसली बैटरी पैक है नीचे, तो थोड़ा अंडर थाई सपोर्ट यहाँ पे कम है कंपेरेटिवली आगे से अगर कंपेयर करता हूँ, बट सीट्स कंफर्टेबल हैं और यहाँ पे भी सपोर्ट एक्स्ट्रा दिया है कि मतलब कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकता है इंसान। यहाँ पर retractable handle bar coat hook के साथ है, सेम इस साइड पे। Height adjustable driver and passenger seat belt है, कोट हुक आपको यहाँ पर भी दिया गया है। ऑल्सो यहाँ पर एयरबैग की ब्रांडिंग आप देख सकते हो। सो यार काफी सही है। और ये कुछ लुक आ रहा है भाई, ये कुछ यहाँ पे लुक आ रहा है जो ओवरऑल डैशबोर्ड का है और बहुत ही कमाल का you know changes किए हैं यहाँ पे। इवन यहाँ पर अगर आप नज़र डालते हो 45 वोल्ट यहाँ पे भी इस चीज़ को दिया गया है, तो लैपटॉप आप पीछे भी बैठ के चार्ज कर सकते हो और भाई बहुत सही फास्ट चार्जिंग होगी इसकी। सो, ये तो थी नेक्सॉन ईवी फेसलिफ्ट 2023 की। आप क्या सोचते हो इस गाड़ी के बारे में, कमेंट सेक्शन में बताओ। जो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग, अब देखो गाड़ी तो 14 सितंबर को लॉन्च होगी, ठीक है, तभी मैं वीडियो डाल रहा हूँ, बट जो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग मुझे लगती है कहीं ना कहीं 15 से 20 लाख रुपए के बीच में इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस होगी। आप क्या सोचते हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। ऑल्सो मैं हजार्ड लाइट आपको बताना भूल गया, जो ये टर्न इंडिकेटर है मल्टी फंक्शनल मैंने आपको बताया, आप ये देख सकते हो सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर दिए हैं, ठीक है, और वही डीआरएल्स का काम कर रहे हैं। और अगर मैं पीछे से यही चीज़ को दिखाऊं ना आपको, तो ये देखो यहाँ पर भी सिक्वेंशियल इसको मैं बहुत पहले स्पाइड कर चुका था इस नेक्सॉन को, मैंने हाईवे पे ऑलरेडी मुंबई पूना हाईवे पे, तभी भी मैंने वीडियो डाला था और यही बात करी थी कि उसमें टर्न इंडिकेटर उस बंदे ने जब चलाया था, कैमोफ्लेज में गाड़ी थी, तब सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर था, ठीक है। एक और चीज़ है, गाड़ी के पास जैसी आओगे ना, ये पार्किंग सेंसर्स डिटेक्ट कर रहे हैं। आप ये सुनो ना, अंदर आवाज़ आएगी आपको। <laughs> तो भाई कैसे लगे चेंजेस, कैसी लगी नई नेक्सॉन ईवी फेसलिफ्ट, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। मल्टीपल चार्जिंग ऑप्शंस हैं, मल्टीपल रेंज ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं, उसी के साथ साथ पावर फिगर्स भी अलग-अलग आपको मिल जाती है। सो आप क्या सोचते हो कमेंट सेक्शन में बताओ एंड चैनल को सब्सक्राइब करो, आगे और वीडियोस ऐसी आती रहेंगी। मिलते हैं दोस्तों अगली बार एक नई वीडियो के साथ। Till then bye guys, take care and see you next time.